हलो स्टुडेंस, मैं स्वपना जैन आज आपको बी ए थर्ड एर का पेपर सेकिंड भारत में स्थान ये प्रिशासन के इस लेबस के बारे में बताऊंगी इस पेपर में जो मुख्ये चीजें हम समझेंगे जानेंगे वो इस प्रिकार है सबसे पहले हम समझेंगे इस्थानिय स्वप शासन का अर्थ, स्वरूप और अधुनिक राज्य में इसका क्या महत्व है इस चैप्टर में हम स्थानिय शासन और स्वयत शासन में क्या अंतर है परिभाशा, इसकी प्रकरती और लक्षन के बारे में जानकरी ग्रहन करेंगे स्थानिय स्वयत शासन की आवशक्ता और महत्व, आधुनिक समाज में क्या है इसके बारे में भी जानकारी ग्रहन करेंगे उसके बाद हम पढ़ेंगे भारत में इस्थानिय स्वायत शासन की संस्थाओं का विकास प्राचीन भारत में इस्थानिय स्वायत शासन संस्थाओं का विकास कैसे हुआ विबिन काल खंडों में इसमें क्या कर डवलापमेंट हुए समिधान के कुछ प्रमुक अधिनियम जो इस्थानी स्वायत शासन के साथ जूड़ियों है जैसे कि भारत के समिधान का तहतर्मा और चोतर्मा समिधान संशुधन ये अधिनियम की प्रमुब विशिष्टाओं को बताएगा इस तत पश्षात अपन पढ़ेंगे भारत में नगरिये इस्थानिये स्वायशासन संस्थाओं की संगठनात्मक सरनचना उनका कार्रे और उनकी शक्तियां इस चैप्टर में हम चोतर्में समिधान संशुधन से पहले और चोतर्में समिधान संशुधन के बाद की क्या सरनचना रही है सानी स्वायशाशन की इसके बारे में समझेंगे इसके अत्रिक्त हम समिधान तर स्चचित नगरिये पशासन की सरनचना को भी जानेंगे और समिधान के अलग नगरी पशासन की सारंचना क्या है इस बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे नेक्स्ट हम पढ़ेंगे महानगरूं का इस्थानी पशासन और उसके अंतरगत नगानिगम और उसकी स्वायतिता और उत्तरदायत्र की समस्या इस चैप्टर में हम नगर निगम और नगर परिशद के अंतर को जानेंगे नगर निगम कैसे बनाये जाते हैं इनकी स्थापना का क्या माहदन्ध है इनका आंतरीक संगठन कैसे होता है परिशद मेयर उप मेयर नगर आयूक्त समीतिया नगर निगम के कार्य, नगर निगम की वित्तिय वेवस्ता, नगर निगम पर नियंत्रण, स्वायतिता और उक्तरदाइत्व की समस्या, स्वायत्तता का क्या अर्थ होता है इसकी आवशक्ता क्यों पढ़ती है और इसकी क्या उप्योगिता है और इसकी क्या मर्यादा है इन सारी चीजों के बारे में हम इस विशय पर समझेंगे इस विशय को पढ़ेंगे फिर हम पढ़ेंगे नगर परिशद आवर नगर पालिका इसकी संग्ठन और कारेप्रणाली जिसमें नगर परिशद और नगर पालिका में क्या आंतर है इसकी सरंचना कैसी है इसमें परिशद अध्यक्ष परध्यक्ष आयुक्त अधिशासी अधिकारी उनकी समीतियां उनकी शक्तियां उनके कार इन सब की जानकारी ग्रेंड करेंगे आयाक नेकषक शेप्टर आइगा भारत में लोक्तांतुरीक विएंदारि करन का क्या सिध्धान्त है और क्या विवहार है इस बारे में समझेंगे इसमें हम लोकतांत्रिक विकेंद्री करण का अर्थ उसकी विशेश्था है लोकतांत्रिक विकेंद्री करण और स्थाने स्वैशासन लोकतांत्रिक विकेंद्री करण का विवहारिक पक्ष क्या होगा पंचा क्या-क्या विक्रतियां आगी हैं इन सब बातों को हम भारत में लोकतांत्रे इवगेंदेकरण के इस चाप्टर में जानेंगे इसके बाद हम पढ़ेंगे ग्राम पंचायत अर्थात इसके प्रष्ट भूम में कैसी है परिवर्थित समयधानिक परिवेश क्या है पंचायत की संबचला उसका निर्वाचन निर्वाचन के लिए क्या आहरताई हैं योगिताई हैं सरपंच का निर्वाचन, उप सरपंच का निर्वाचन, इस्थानों का आरक्षन, पंचायत का कारेकार, सरपंच और उप सरपंच की शक्तियां, अविश्वास का प्रस्ताव, पंचायत की बैठक, वार्शिक बजट, पंचायत के कारे और शक्तियां, ये सारी चीजें हम ग्र पिर हम करेंगी पंचायत समीति इस चप्टर में हम पंचायत समीति की प्रश्ट भूमी पंचायत समीति की 1994 के अधिनयम के अनुसार उसकी क्या संदचना है इस्थानूं का आरक्षन कैसे किया है कारेकाल निर्वाचन पदादिकारी प्रधान उप्रधान का निर्वाचन आप पदों की अवधी तथा एविश्वास का प्रस्ताव, पंचाय समीती की बैठक, विकास अधिकारी की मुट्टी, शक्ती, प्रसार अधिकारी, पंचाय समीती की कार्य और शक्तियां, आधी की जानकारी लेंगे। परिशत के अंतरगत, हम 1994 के अधिनियम के अंतरगत जिला परिशत की कैच्से सर्वनचना हुई है, उसके सदस्ते, अध्यक्ष, प्रमुक, उप्रमुक, उनकी सथाई समीतियां, मुख्ध कारपला का अधिकारी, उनकी वार्शीत, प्रिशासिं रिपोर्ट, आधी की जानकार कैसे इसके बादब में ज़ा सभा वह बाद्व है ईसुन काधिस्थान में स के लिगा है इसका प्रावधा यही सिन अदिकारी गराम सोभाव इसके लिगतिकार और का चरह का लिग्षा करेंगे ही कshit नगरी स्थानों संस्ताओं को कार्मी प्रशास्ञ Year इनकी कार्मिक प्रणालियां क्या है, एकिकरत कार्मिक प्रणाली क्या है, समन्वित कार्मिक प्रणाली क्या है, राजस्थान में नगरिये संस्थाओं में कार्मिक प्रशासन के अंतर्गत, कार्मिकों की भरती, पदोन्नति, इस्थानांतरन, एस्थाय भरती, रशिक्षन, पेटर्मान, कार्मिक प्रशासन की समिक्षा, समस्रें और सज्जाव की जानकारी लेंगे. इसके बाद होगा पंचायती राज संस्थाओं का कार्मिक प्रशासन, इसमें भी हम इनके बारे में समझेंगे की इनका चायन कैसे होता है, इनका प्रशिक्षन कैसे होता है राजिस्थान पंचायती राज धिनियम 1994 के अंतरगत कार्मिक प्रशासन सेवा चाना योग कैसे कारे करता है और उनकी प्रशिक्षन की सुधार के लिए हम क्या सुझाव दे सकते हैं किसी संस्ताओं को विद्दिय प्रशासन में उनके वित्त का महत्यु राजस्थान के नवी नधिनियम के अंतरगत विवेन संस्ताओं ग्राम पंचायत पंचायस смीति जिला परिशत आधी के आएकिश्योंर क्या गया है इनका बज्जट बेखाा आपके इंक्षम समिक्षा आ नगरी संस्थानी संस्थाओं के वित्ति प्रशासन में इनके आयके स्रोत, करों से होने वाली आय, करों के अत्रित आय, आंतरिक स्रोत, भारी स्रोत, कमजोर वित्ति स्थिति के कारण और उसके सुझाव, नगरी संस्थाओं का बचट, उनका लेखा और परिक्षन, लेखा प उसके प्रकार क्या हैं जैसे विधाई नियंत्रण, तक्नीकी नियंत्रण, वित्ती नियंत्रण, उसका स्वरूब, उसका परिवेश और समिधान संशुर्दन के क्या प्रिभाव पड़े हैं और हम अच्छे नियंत्रण के लिए क्या सुधार कर सकते हैं। पंचाय तीरा संस्थाओं पर राज्य का नियंतंतरण कैसे रहता है। नियंतरन की अवधारना, उसका अधार, प्रक्रती, इसका अस्तर, प्रशास्तिक नियंतरन, तक्नीकी नियंतरन, वित्तिय नियंतरन, आदी की जानकारी लेंगे। नगरी संस्था, इस्थानी संस्थाओं का निदेशाले कैसे कारे करता है उसका गठन, उसका निदेशक, अत्रिक निदेशक, परियोचना निदेशक, साहयक निदेशक, इसकी आंत्रिक संवरचना, उसका कारे, निश्पाधन, प्रक्रिया, इसकी शक्ती, कारे और भूमी का क की जानकरी ग्रहन करेंगे पंचायती राज विभाग में आम इसकी एतियासिक प्रश्पूमी इसका विकास पंचायत एम विकास विभाग की स्थापना मंत्री आयूक्त निदेशक नियूजक अदिक्षन अभियानता संपादक आधी के कार्य को समझेंगे